यही है तमन्ना, बने बाबा तुम सा, चले साथ घर को घड़ी ऐसी आए। यही है तमन्ना, बने बाबा तुम सा।
यही है तमन्ना, बने बाबा तुम सा, चले साथ घर को घड़ी ऐसी आए। हमें तो वतन की बहुत याद आए, हमें तो वतन की बहुत याद आए। किस काम की है पुरानी ये दुनिया, बड़ी प्यारी है वो निराकारी दुनिया।
विदेही बनेंगे प्रभु संग चलेंगे, परम शांति आनंद अनुभव करेंगे।
देखो इशारों से कोई बुलाए,
देखो इशारों से कोई बुलाए,
हमें तो वतन की बहुत याद आए।
हमें तो वतन की बहुत याद आए। मुद्दत है गुजरी बिछड़े वतन को, मिला क्या यहाँ पर लगा करके मन को।
ये तुमने बताया हुआ खेल पूरा, जगत का ये नाटक रहा न अधूरा।
यहाँ की नशे कोई अब जी को भाए,
यहाँ की नशे कोई अब जी को भाए।
हमें तो वतन की बहुत याद आए।
हमें तो वतन की बहुत याद आए। यादों में बाबा तेरे मन मगन हो, भूला हो संसार, भूला ये तन हो।
तभी पुष्प वर्षा हो गूंजे बधाई, उड़ो प्राण मेरे चलो ले विदाई।
फरिश्तों की महफिल है आंखें बिछाए,
फरिश्तों की महफिल है आँखें बिछाए।
हमें तो वतन की बहुत याद आए।
हमें तो वतन की बहुत याद आए। यही है तमन्ना बने बाबा तुम सा।
यही है तमन्ना बने बाबा तुम सा। चले साथ घर को घड़ी ऐसी आए। हमें तो वतन की बहुत याद आए। हमें तो वतन की बहुत याद आए।
भोलेनाथ से निराला गौरी नाथ से निराला कोई और नहीं। ओ भोलेनाथ से निराला गौरी नाथ से निराला कोई और नहीं। ऐसा बिगड़ी बनाने वाला
कोई और नहीं। भोलेनाथ से निराला गौरी नाथ से निराला कोई और नहीं। ओ भोलेनाथ से निराला गौरी नाथ से निराला कोई और नहीं।
उनका डमरू डम डम बोले अगम निगम के भेद खोले। उनका डमरू डम डम बोले अगम निगम के भेद खोले। ऐसा भक्तों का रखवाला
कोई और नहीं। भोलेनाथ से निराला गौरी नाथ से निराला कोई और नहीं। ओ भोलेनाथ से निराला गौरी नाथ से निराला कोई और नहीं।
छाया जब जब करवट बदले,
आप चमकते अगले पिछले,
छाया जब जब करवट बदले,
आप चमकते अगले पिछले।
ऐसा जोग जगाने वाला
कोई और नहीं, भोलेनाथ से निराला गौरी नाथ से निराला कोई और नहीं। ओ भोलेनाथ से निराला गौरी नाथ से निराला कोई और नहीं।
तुमने जग का कष्ट मिटाया, मुझको स्वयं को बिसराया। तुमने जग का कष्ट मिटाया, मुझको स्वयं को बिसराया। अब तो मुझे बचाने वाला
कोई और नहीं, भोलेनाथ से निराला गौरी नाथ से निराला कोई और नहीं। ओ भोलेनाथ से निराला गौरी नाथ से निराला कोई और नहीं।
ओम शांति। मुरली का सार है मीठे बच्चे, तुम्हारे में ऑनेस्ट वह है जो सारे यूनिवर्स की सेवा करे, बहुतों को आप समान बनाए, आराम पसंद न हो। बच्चे यूनिवर्स की सेवा क्या है? तुम सारे यूनिवर्स में तो नहीं जा सकते सेवा करने के लिए, कुछ देशों में जा सकते हो, कुछ राज्यों में जा सकते हो, कुछ शहर गांव में जा सकते हो। यूनिवर्स की सेवा कैसे कर सकते हो? बाबा ने वही कहा, यूनिवर्स की सेवा, यूनिवर्स की सेवा सिर्फ सकाश से होती है, सिर्फ सकाश। मनसा सेवा से ही यूनिवर्स की सेवा होती है। मनसा सेवा जितनी करोगे उतनी यूनिवर्स की सेवा हो रही है। बाकी एक सीमित जगह की सेवा करना कोई अर्थ नहीं बनता बच्चे। सीमित धर्म जनजाति की सेवा करना कोई अर्थ नहीं बनता। सबकी सेवा करो। विश्व कल्याणकारी का अर्थ है सबकी सेवा करने वाला। विश्व कल्याणकारी का अर्थ है सबके प्रति कल्याण का विचार संकल्प मन में रखने वाला विश्व कल्याणकारी। वो कभी सीमित संकल्प नहीं उठाएगा, अपने लिए तो कभी नहीं, उसके साथ चल रहे, उसके आसपास के, वो सीमित हो गया। उसका संकल्प हमेशा असीम होता है, उसकी कोई सीमा नहीं होती। तुम्हें जो लगता है सबको शांति मिले, इस सब में कौन आता है बच्चे? विचार करो, तुम्हारा ध्यान कहाँ कहाँ जाता है। दुनिया में दुख दर्द बहुत है, बहुत से बच्चे परेशान हैं, तुम तो सुखी हो उनसे, जो भी जितने भी बच्चे बाबा के, दुनिया से तो सुखी है। दुनिया में जो हो रहा है उससे बेहतर है, बहुत सुखी है। दुनिया की हालत देखो क्या है, दुनिया कितनी परेशान है बच्चे, अन्न की मोहताज है, अन्न नहीं मिल पा रहा है, रहने के लिए घर नहीं, पहनने के लिए वस्त्र नहीं है, मना अपने लौकिक से ही बाहर नहीं निकल पा रहे। और तुम्हें लगता है ना कि इन सबका कल्याण हो, तो दो सकाश, सकाश को तेज करो सबके प्रति। और वापिस कंडीशन वही है बच्चे, सकाश की सेवा भी कौन कर सकता है? मनसा सेवा।
जिसके मन में किसी के प्रति भी कोई अशुद्धता नहीं है, जिसके बुद्धि में कोई अशुद्धता नहीं, कोई अपवित्रता नहीं, वही सकाश की सेवा कर सकता है। बच्चे, तुम्हारे मन में इस संसार के किसी एक व्यक्ति, आत्मा, पशु, पंछी, कण के प्रति, स्थान के प्रति पॉइंट वन की भी पॉइंट वन अशुद्धि है तो तुम्हारा सकाश यूनिवर्स तक नहीं पहुंच सकता। तुम्हारा सकाश उस अशुद्धि की ओर ही जा रहा है, क्योंकि पहले उसे खत्म करना है। इसलिए किसी के प्रति अशुद्धि रखना मना एक जगह पे अटक जाना। तुम्हें वापस वही मिल रहा है बच्चे, हर किसी से जो तुमने उसे दिया था। नया कोई तुम्हें यहाँ कुछ नहीं दे रहा है, यह संगम है। यहाँ तुम्हें तुम्हारा मिल रहा है पिछले कल्प का। ध्यान में रखना इस बात को, पिछले कल्प के संगम से लेकर अब के संगम तक तुम्हें क्या मिल रहा है? जो तुम्हारा है। सब समझ है बच्चे सारे, वो तुम्हें मिलकर ही रहेगा। किसी को लगता है क्या होता है, नहीं बच्चे ऐसे नहीं होता। किसी पेड़ के नीचे खड़े हो और मन में अशुद्ध विचार चल रहे, वो विचार कहाँ जा रहे हैं? पेड़ में। ध्यान में रखना वो पेड़ कौन सा है। एक दिन उस पेड़ की टहनी माथे पर गिरेगी, कोई फल गिरेगा उस पेड़ के नीचे, उस पेड़ से संबंधित कुछ न कुछ कार्मिक अकाउंट घटित होगा। माना उस पेड़ ने तुम्हारी ऊर्जा तुम्हें वापस कर दी। तुम कहोगे फिर हम क्या करें, कहाँ जाए हम? कहीं नहीं जाना है, बस शुद्ध पवित्र विचारों में, संकल्पों में रहना है। क्योंकि तुम जहां जो विचार छोड़ते हो उसे, उस विचार को वापस करना ही है तुम्हें। तुम कुछ नहीं कर सकते इस बात में। उन वाइब्रेशंस को तुम्हें वापस करना ही है उन्हें जिनके पास तुमने छोड़ा है। इसलिए खास करके संगम पर तुम्हें कोई दुख नहीं दे रहा, पूरे कल्प भर का तुम्हारे पास वापस आ रहा है। तुम्हारे साथ जो कुछ हो रहा है वो तुम्हारा ही है। इसलिए दुखी ना हो बच्चे, किसी भी कारण को लेकर दुखी नहीं होना, उदास नहीं होना, ऊपर नीचे नहीं होना। सब तुम्हारा तुम्हारे पास आ रहा है। बस शांत रहो और स्वीकार करो। जितने जल्दी और जितनी शक्ति से स्वीकार करोगे उतने जल्दी और उतने कम शक्ति में सेटल हो जाएगा।
इसलिए पूर्ण रूप से स्वीकार करो जो कुछ आ रहा है। समझ है बच्चे, मैंने लास्ट टाइम भी तुम्हें समझाया सभी को। रास्ते चलते तुम्हें किसी ने पत्थर मारा, वो कहीं और मार रहा था, तुम पे लगा। बच्चे, तुम्हारा ही पत्थर था, उसका निशाना गलत नहीं हुआ, संकल्प नहीं कट कर रहे, उसने बरोबर उस टाइम पर फेंका जिस टाइम पर तुम वहां आओगे। तुम्हारी ऊर्जा तुम्हें लौटा दी। एटलीस्ट संगम पर तुम्हारे साथ कोई गलत नहीं करता, न लौकिक में न अलौकिक में। पारलौकिक की तो बात ही नहीं, न लौकिक न अलौकिक में तुम्हारे साथ कोई गलत नहीं करता। बस इस ज्ञान को समझो। इस ज्ञान को जिसने समझा उसने सब समझा। सब समझ की बात है बच्चे सारे। इसलिए विचार कर अपने से, तेरे अंदर कोई अशुद्धि तो नहीं है? होगी तो तेरा सकाश वहां तक ही सीमित है, असीम हो ही नहीं पा रहा। तू ध्यान से बैठ और ध्यान कर कि मेरे मन में सबके प्रति शुभ भावना है। लौकिक से स्टार्ट कर, फिर अलौकिक में आ जा, फिर पारलौकिक में चल, देवी देवताओं में ब्रह्मा विष्णु शंकर, फिर बाबा, इसमें चल और चेक कर किसी के प्रति कोई नाराजगी तो नहीं है। अगर बच्चे नाराजगी होगी तो तेरा कार्य रुका है। ध्यान में रखना, जब तक तेरे जीवन में बच्चे अशुद्धि है, तेरी सारी ऊर्जा उसी तेरी सारी ऊर्जा उसी दिशा में जा रही। जैसे आप दवाई खाते हो, ठीक है, दवाई खाते हो दर्द की, दर्द पैर में संकल्प नहीं कट कर रहे, दवाई पेट में जा रही, फिर भी असर पैर पर कर रही, सिर पे नहीं है, बाकी अंगों पर असर नहीं कर रही हो, पैर दर्द पर ही असर कर रही है। सिंपल बात है, सकाश निकल रहा है। तो दुनिया की अशुद्धि, दूसरों की अशुद्धि तुम तब तक नहीं मिटा पाओगे जब तक तुम्हारी नहीं मिटती। वो सकाश उसी दर्द की ओर जाएगा। तुम कुछ भी करो बच्चे, सब समझ की बात है सारी। होश में आ जाओ, गफलत नहीं करो किसी भी रूप से। गफलत करोगे पछताओगे बच्चे, गफलत नहीं करो, ध्यान दो इस बात पर।
अशुद्धि मत रखो। ध्यान से बैठो, ध्यान से चेक करो। लौकिक का एक एक चेहरा सामने लाओ। माता, पिता, पति, पत्नी, बच्चे बच्चे हैं तो फलाने बच्चे, चाचा, मामा, काका, किसी के प्रति नहीं होनी चाहिए। तुम जहाँ रहते हो वो सोसाइटी, वो गांव, वो स्थान, वहाँ के लोग, जो राज्य है वो राज्य, देश, समझ है बच्चे, तुम्हारा खान पान, वस्त्र अलंकार, जो भी तुम पहनते हो, तुम्हारा घर, गाड़ी, बंगला, जो भी तुम्हारे पास है, किसी के प्रति अशुद्धि नहीं होनी चाहिए। तुम्हारा शरीर स्वयं का, कभी-कभी लगता है मेरा शरीर ऐसे हो तो अच्छा हो जाता, ऐसा तंदुरुस्त हो, वैसा मजबूत हो, रंग ऐसा हो, नाक ऐसी, माना तुम रिजेक्ट कर रहे हो जो तुम्हें मिला है उसको। हमारा ये दर्द शरीर में ना हो तो अच्छा हो, रिजेक्ट कर रहे हो। एक्सेप्ट एवरीथिंग। जब तुम सारे सृष्टि को स्वीकार करोगे तब तुम्हारी आध्यात्मिक यात्रा स्टार्ट होगी। आध्यात्मिक वही है जो सारे सृष्टि को स्वीकार करता है। इस सृष्टि में से एक भी किसी मात्रा को, किसी कण को रिजेक्ट कर रहा है, उसे आध्यात्मिक नहीं कहा जा सकता। वो आध्यात्मिक नहीं है। अध्यात्म का ढोंग है वो सारा। बच्चे ध्यान से ऊर्जा का खेल समझो, ध्यान से। बहुत दिन से बाबा आपको ऊर्जा समझा रहा है, तो तुम चेक करो बैठकर, और कोई है? घर, बेडरूम, तुम्हारा बेड, कमरा, व्यवस्था, तुम्हारा आहार, खान पान, सब कुछ बच्चे चेक करो। किस बात को लेकर तुम्हें लगता है ये ठीक हो जाए। तुम जो कहते हो ना परमात्मा को, बाबा इसे ठीक करो, वो तुम रिजेक्ट कर रहे हो। दैट इज रिजेक्शन. बाबा अच्छी नौकरी लग जाए, तो जो है जैसा है रिजेक्ट कर रहा है। परमात्मा की मर्जी है तुझे नौकरी ना मिले, बाबा बिजनेस ठीक चले, बाबा घर ठीक ठाक रहे रहने के लिए, तू रिजेक्ट कर रहा है। परमात्मा से कुछ भी मांगना, परमात्मा को कुछ भी कहना, माना तुझे जो मिला है तेरे कर्मों अनुसार उसे रिजेक्ट करना है। ये रिजेक्शन वाला उसे आध्यात्मिक नहीं कहा जाता।
तुम्हें संग बैठू, तुम्हें संग खाऊं, जो जैसा है स्वीकार कर, वरना सारी ऊर्जा वेस्ट हो जाएगी। जो जैसा है तो अगर स्वीकार करेगा परिवर्तन निश्चित हो जाएगा। बहुत बार मनुष्य जो है उल्टा ही चलता है। ठंडी आए तो कहता है गर्म हो जाए, गर्मी आए तो कहता है ठंडी हो जाए, बारिश आए तो कहता है धूप आए, धूप आती है तो कहता है बारिश आए। तो किसमें संतुष्ट रहता है? ऐसी कौन सी बात है बच्चे जिसमें तू संतुष्ट रहता है? मेरे हिसाब से एक भी नहीं। तू सदा कंप्लेन करता रहता है हर बात की। और बच्चे जब तक जीवन में कंप्लेन है तब तक तू कंप्लीट नहीं बन सकता। इस बात पर ध्यान देना। जब तक कंप्लेंट है होश में आ जाओ। और जो बच्चे ज्ञान देते हैं एज अ स्पीकर, उन बच्चों को भी बाप कहना चाहेगा, बच्चों अगर आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कंप्लेंट है तो आपको ज्ञान देने का अधिकार नहीं है, नहीं दे सकते आप ज्ञान। कंप्लेंट की ऊर्जा ही फ्लो होगी। ने कहा ना, तुम सकाश देते हो तो तुम्हारा सकाश उसी दिशा में जाता है जहां तुम्हारा दर्द है, दुख है, रिजेक्शन है। सेम जब कोई स्पीकर क्लास करता है तो सबसे पहले उससे वो ऊर्जा फ्लो होती है जो उसके अंदर अशुद्धि है। शुद्ध नहीं फ्लो हो सकता बच्चे, कभी नहीं। शुद्ध हो, शुद्ध फ्लो होने के लिए कंप्लीट शुद्ध बनना पड़ता है, कुछ भी रिजेक्शन ना रहे। अपने तन को भी एक्सेप्ट करो, अपना मन जैसे भी विचार चल रहे एक्सेप्ट करो फर्स्ट, बुद्धि जैसी भी है एक्सेप्ट करो, संस्कार जो भी है एक्सेप्ट करो, गुण शक्तियां जैसी भी है, स्थिति पुरुषार्थ सब कुछ जो तुम्हारे पास है तुम पहले उसे स्वीकार करो, फिर बच्चे बदलाव स्टार्ट होगा। पर जब तक तुम स्वीकार नहीं करते बदलाव स्टार्ट नहीं हो सकता। बदलाव एक्सेप्टेंस के बाद आता है, स्वीकार करने के बाद चेंज स्टार्ट होता है। पहले एक्सेप्ट करो, स्वीकार करो, समझो इन चीजों को। और बच्चों देखो, तुम कलयुग में हो, तुम्हें जरूर कुछ न कुछ कमी कमजोरियां है, बस बैठ कर चेक करो और एक्सेप्ट करो। मैं और कुछ नहीं कह रहा हूं, बस एक्सेप्ट करो, स्वीकार है हमें। उस कमी कमजोरी से संबंधित किसी ने तुम्हें गाली दी, एक्सेप्ट करो।
हाँ सत्य तो बोला है उन्होंने, गलत कहाँ कहा, झूठ कहाँ बोला, हम ही ऐसे। वो इमोशनल होके नहीं बोलो, जरा प्रैक्टिकल होश में रहकर बोलो। उसमें क्या नाराज होने की बात है? उन्होंने जो कहा वो सही कहा, किया मैं इससे कहा बुरा बोला, वरना कोई रोते रोते कहता नहीं नहीं उन्होंने कहा वो बरोबर कहा, उनकी कोई गलती नहीं। माने ये रोते रोते ये दिखा रहा है कि उन्होंने गलत कहा है। दिल से स्वीकार करो बच्चे, ध्यान में रखना, तू जिसे दिल से स्वीकार करता है वो परिवर्तन निश्चित रूप से होता है। तू एक्सेप्ट कर, बस एक्सेप्ट कर, मैं कामी हूं, तू निष्कामी बन जाएगा, चिंता नहीं कर। क्रोधी हूं, शांत स्वरूप पवित्र स्वरूप बन जाएगा। लोभ मोह अहंकार है, बस स्वीकार कर। ऐसे कॉमन में नहीं है कि हाँ मुझ में ये सब है, कितना है वो देख, कितना है वो देख, क्योंकि सामने वाला उसे नहीं देख सकता तुझ में कितना है, ये तुझे ही पता है तुझ में कितना है। उस स्वरूप को इमर्ज रख, हाँ इतना मुझ में है ये सब, और एक्सेप्ट कर, देख क्या होता है, चला जाता है। गुणों को अगर तूने एक्सेप्ट किया तो गुण बढ़ते हैं, एक का दस गुणा हो जाता है। और अवगुणों को एक्सेप्ट किया तो अवगुण घटते हैं, दस के एक गुणा रहते हैं। वापस उस एक को एक्सेप्ट किया, समाप्त हो जाता है। बच्चे इसलिए देख, एक्सेप्ट कर तू, मन में कुछ भी अशुद्धि ना रहे, तब बच्चे परिवर्तन तू कर पाएगा, विश्व परिवर्तन, सारे यूनिवर्स की सेवा कर पाएगा, किसी के प्रति भी अशुद्धि ना रहे। और बच्चे ध्यान में रखना इस बात को कि अगर किसी के प्रति आपके अंदर अशुद्धि रही तो आपको उनके संग में एक जन्म लेना पड़ेगा और उनकी सेवा करनी पड़ेगी, क्योंकि आपके मन में उनके प्रति अशुद्धि रही हुई है, सेवा करनी पड़ेगी, फिर आप कुछ नहीं कर पाओगे। इसलिए जो करना है यह चुप तू करो। तुम्हारे साथ कोई कैसा भी व्यवहार करे, लौकिक की बात कर रहे हैं, तुम्हें शांत पूर्वक चलना है, एकदम शांति से, शांत पूर्ण अवस्था, प्यार से चलना है, सुख स्वरूप होकर चलना है। उन्हें सुख ही महसूस हो तुमसे, क्योंकि तुम आध्यात्मिक हो, वो नहीं है, उन्हें अध्यात्म पता भी नहीं है। तुम अध्यात्म को जानते हो बच्चे, इसलिए देखो अंदर की अशुद्धियों को समाप्त करो, अपने ऊपर काम करो।
समय बहुत थोड़ा है, बहुत कुछ क्लियर करना है। हर बच्चा आके कहता है, बाबा मेरे अंदर बहुत कुछ है। अरे बच्चे निकालेगा कब? मेरा पार्ट नहीं कि मैं निकालूं, न तेरे अंदर का कचरा कोई और निकाल सकता है। जो करना है तुझे करना है। इसीलिए मैं कहता हूं नौकरी धंधा घर परिवार सब त्यागो, क्योंकि कचरा इतना है कि अगर वो नहीं निकला तो वापिस नौकर चाकर ही बन जाएंगे। समझ में रखो, ध्यान में रखो, बुद्धि में रखो इस बात को, समझो इस चीज को कि तुम्हें यह संगम की जीवन किस लिए जीनी है। अपने आप को उस अवस्था में लेके जाना है, ब्रह्मा बाप समान। समझ है बच्चों सारे। जो बाप कहता है बहुतों को आप समान बनाए, आप समान माना क्या बच्चे? संपूर्ण शुद्ध। ऐसे नहीं कि मैं जैसा हूं वैसा वो बन जाए, नहीं बच्चे, संपूर्ण शुद्ध। देख बच्चे, अशुद्धि को चेक कर, अशुद्धि है, कुछ न कुछ अशुद्धि जरूर है, बस चेक कर। मैं कह रहा हूं ना, वो अशुद्धि कर्मों में रह सकती है अंत तक, संकल्प नहीं कट कर रहे, बोल में रह सकती है, दृष्टि में रह सकती है, संकल्प में रह सकती है, इवन वाइब्रेशंस में भी रह सकती है, पर भाव में ना रहे। आप समझ रहे हो इस बात को? मैं ये नहीं कहता कि रखो, मैं कह रहा हूं रह सकती है। कसाई के कर्म अंत तक कसाई के रह सकते हैं, मुर्गा बकरा काटने के अंत तक, पर उसके भाव में वो कटाई नहीं है, उसके भाव में वो हिंसा नहीं है। बस परिवार के लिए, परिवार की उपजीविका के लिए, उधर निर्वाह अर्थ, और दूसरा परंपरा की सेवा है। इसलिए सेवा अर्थ वो कर रहा है, पर उसके भाव में नहीं है कि इन्हें काटे, पाप नहीं लगा। आप समझ रहे हो? कितने भी बकरे उन्होंने अपने जीवन काल में काटे हैं, पाप नहीं लगा। ये बड़ा गहरा ज्ञान दे रहा हूं मैं। इसलिए बच्चे, कर्म से, बोल से, दृष्टि से, संकल्प से और वृत्ति से तुम किसी को पहचान नहीं सकते। पहचान सिर्फ भाव से होती है। इसलिए ईश्वर के लिए भाव का गायन है। जहां भाव वहां देव, भगवान। भाव से भगवान, भगवान से भाग्य। समझो जरा इन बातों को, सारी समझ। जैसे वो मेरे बच्चे माता है जो शरीर का देह का व्यापार करती है उपजीविका के लिए, क्योंकि कुछ है नहीं, पर उनका भाव बड़ा शुद्ध है बच्चों, उनके दिल में ये सब नहीं है, इसलिए पाप नहीं लगता उन्हें, पाप नोंदा नहीं जाता, क्योंकि आत्मा बहुत डिटैच्ड है। आप कल्पना भी नहीं कर सकते, इतनी डिटैच्ड आत्मा है उनकी, बस नाम के चल रहे हो, वो उसमें है ही नहीं। इसलिए तो बच्चे नवरात्रि में पूजा के लिए मिट्टी भी उन्हीं के आंगन की लगती है, तो सबसे पवित्र मिट्टी हुई वो, और दुनिया उन्हें अपवित्र कहती है। समझ की बात है बच्चे, ड्रामा और क्या कहें। इसलिए बच्चे भाव को समझो, सारा खेल भाव का है। तुम क्या कर रहे हो? कर्म को ठीक कर रहे हो। कर्म भाव अगर शुद्ध है तो ठीक अपने आप रहेगा, पर भाव अशुद्ध है तो कर्म ठीक करने का सिर्फ नाटक होगा। भाव अशुद्ध है तो समझ की बात है सारी। इसलिए बच्चे अपना भाव देखो, और बच्चों ध्यान में रखना इस बात को, तुम कितना भी पुरुषार्थ करो तुम्हें रिटर्न तुम्हारे भाव से मिलता है। जैसा भाव वैसी प्राप्ति, ध्यान में रखना। बाकी रिटर्न का कोई आधार नहीं यहां पर। कितना भी पुरुषार्थ करो, कितना भी। स्कूल कॉलेज में भी ऐसे होता है, किसी को पता नहीं चलता। जो आप पढ़ाई पढ़ते हो स्कूल कॉलेज में, पढ़ाई कितनी पढ़ी है डजंट मैटर, पूरी पूरी पढ़नी चाहिए, पर कितनी पढ़ी है डजंट मैटर, उस पढ़ाई के प्रति भाव क्या था ऑलवेज मैटर्स। भाव अगर बड़ा शुद्ध है ना, और पचास परसेंट भी आए स्कूल कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, तो भी बच्चे उसकी जीवन देखना बहुत सुंदर चलती है। उस पढ़ाई के आधार पर अच्छी नौकरी, अच्छा बिजनेस चलता रहता है, क्योंकि भाव शुद्ध है। जहां भाव शुद्ध है ना, वह प्राप्ति भी शुद्ध हो जाती है। भाव का खेल है बच्चे सारा।
सारा भाव का कारोबार। और अगर भाव अशुद्ध है, पढ़ाई में 90 परसेंट अबो आए, नहीं बच्चे, खलास, कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं मिलेगा बच्चे, जीवन सुखी नहीं बनेगी। शायद पाँच दस लाख माह के, मास के कमाओ तुम, महीने के कमाओ, पर मिलेगा कुछ नहीं बच्चे तुम्हें। सुख, शांति, ये भाव है, भाव जगत है बच्चे। ये भाव को समझो। इस मुरली को तुम जिस भाव से सुन रहे हो वही ऊर्जा तुम में प्रवेश हो रही। भाव क्या है मुरली के लिए, समझ क्या है मुरली को लेकर, कौन सुन रहा है, ये बस भाव होता है। कौन सुना रहा है, ये बस भाव होता है। किसके लिए सुना रहा है, कारण क्या है सुनाने का और हमारे सुनने का, ये बस एक भाव है और वही बीज है। भाव से ही सब बनता है बच्चे। यहाँ पर बहुत बड़ा शब्द है ये भाव, इसे नॉर्मल नहीं समझना। सारा खेल उसी का है, भाव का। परमात्मा का व्यवहार भी सभी के प्रति भाव से होता है, जैसे जिसका भाव। समझ की बात है। अब देखना ना, मंदिर में किसी एक मूर्ति के सामने चार है लोग खड़े, एक की आंखों से आंसू आते रहते हैं, दूसरा भाव विभोर होकर मुस्कुराता रहता है, तीसरा प्रार्थना करता रहता है, प्रार्थना में भाव है, और चौथा बस नमस्कार कर रहा है। मूर्ति एक ही है, प्रार्थना भी एक ही है, भाव कैसे अलग हो गया? भाव खुद का नेचर होता है। पहला वाला जो भाव विभोर है और आंखों से आंसू आ रहे हैं, और लास्ट वाला बस पत्थर जैसा खड़ा है, नमस्कार कर रहा है मूर्ति को। समान है ना, तो अनुभव समान क्यों नहीं है? जैसा जिसका भाव, जैसा तुम्हारा भाव होता है ना, वैसे तुम्हें अनुभव होता है। ध्यान में रखना बच्चे इस बात को। मिर्ची वही होती है जैसे जिसके टेस्ट बर्ड्स होते हैं ना, वैसी तीखी या फीकी लगती है। सिंपल बात है, मिर्ची वही है, गुलाब जामुन या स्वीट वही है, जैसे जिसके टेस्ट बर्ड्स हैं वैसे उसको स्वाद आएगा, मीठा या फीका।
सारा खेल भाव का है, सारा। समझो इस चीज को। जैसे तुम्हारा अन्न का स्वाद है, वो स्वाद माना भाव है। टेस्ट बर्ड्स ही अगर निकाल दिए जाए या डेड हो जाए, अन्न का रस रहेगा, समाप्त हो जाएगा, अन्न का रस खलास हो जाएगा। इसलिए होता कैसे पता है बच्चों, अभी ये अलग टॉपिक है, पर बाप ज्ञान दे रहा है, ये देह से संबंधित है, फिर भी आपको ज्ञान देना जरूरी है। जो बहुत गर्म खाते हैं या बहुत ठंडा खाते हैं, उनके टेस्ट बर्ड्स मर जाते हैं, इसलिए उनको अन्न का रस नहीं मिल पाता, नहीं मिल पाता। बहुत गर्म या बहुत ठंडा खाने के बाद टेस्ट बर्ड्स मर जाते हैं, बिकॉज ऑफ दैट उससे रिलेटेड जिस प्रकार की सलाइवा सिक्रेट होनी चाहिए वो नहीं होती, एसिडिटी गैस के पेट के सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं, क्योंकि टेस्ट बर्ड्स मर गए तो मुख में समझ में नहीं आ रहा है कौन सा पानी निकाले, और मुख में पानी नहीं आया अन्न खाते तो पेट में उतने ज्यादा एसिड सिक्रेट होते हैं, वापस तुम कहते हो एसिडिटी हो गई। मुख में अच्छे से चबाया तो पेट में जरूरत नहीं ज्यादा एसिड सिक्रेट करने की, असली तो मुख में ही निकलते हैं, ज्यादा गर्म या ज्यादा ठंडा उससे खलास हो जाता है वो स्वाद। उसी प्रकार से अति भाव विभोर हो गए, अति भाव विभोर तो भी बच्चे खलास हो जाता है भाव, और भाव शून्य रहे तो भी भाव खलास हो जाता है। बैलेंस्ड, ऑलवेज बैलेंस्ड। फिर बच्चे आनंद आएगा जीवन का, वरना नहीं आएगा। ऑलवेज बैलेंस्ड, समझ की बात है सारी। शरीर का भी ऐसे है बच्चों, सेम कंटिन्यूअस एसी में रखो, बाहर का क्लाइमेट उसे टॉलरेट नहीं होगा, ठंडी गर्मी बारिश उसको टॉलरेट नहीं होगी उस शरीर को, या तो ठंड लगेगी ज़्यादा या गर्मी होगी, क्योंकि आपने शरीर के जो पोर्स है उसके साथ छेड़छाड़ी की, छेड़खानी की। इसलिए भाव को समझो बच्चे, ये भाव सब जगह है, सब जगह भाव है। समझो इन चीजों को। तुम जो गीत संगीत सुनते हो, गीत संगीत भजन कीर्तन कभी सुना होगा, वो जो स्वर है ना वो भाव है, उन्हें निकाल दो और गीत गा के दिखाओ, वो शब्द रहेंगे, कविता रहेगी, कुछ नहीं बचेगा। भाव शब्द जो उच्चारते हो उस शब्द के पीछे भी एक भाव होता है ना। वो अगर ना हो तो किसी को कुछ समझ में आएगा किसने क्या बोला है? कुछ भी समझ में नहीं आएगा, कम्युनिकेशन हो ही नहीं पाएगा। इसलिए बच्चे हर वक्त इस ज्ञान को समझो, हर वक्त तुम किसी से भी कम्युनिकेशन करो, उस कम्युनिकेशन से, उन वर्ड से वो सामने वाली शक्ति बस तुम्हारे भाव को कैच करती है कि तुम्हारा भाव क्या है इसके प्रति। दवाई खा रहे हो तो ये जो दवाई खा रहे हो ये शरीर के हर अंग पर काम करती है, पर तुम्हारा भाव क्या है? फलाने अंग में दर्द है वो समाप्त हो जाए, उस भाव को वो दवाई कैच करती है और उसी अंग पर असर करती है। बाकी अंगों पर असर क्यों नहीं कर रही है? क्योंकि वो भाव गया ही नहीं, वहां पर गया ही नहीं। अब समझो इस चीज को ध्यान से, सब समझ की बात है। भाव को समझो, भाव के बिना ये सृष्टि नहीं चलती, ध्यान में रखना। पेड़ पौधों को पानी देने वाले जो होते हैं, माली जो भी है मालिक, उनका भाव यही है, फूल आए फल आए आ जाते हैं। इस भाव से ही सारी सृष्टि चलती है। अन्न बनाने वाले जो है उनका भाव वही होता है, बेहतर से बेहतर बने, स्वादिष्ट बने, बन जाता है बेहतर से बेहतर। अन्न इंग्रेडिएंट से स्वादिष्ट नहीं बनता, भाव से बनता है। भाव समझ की बात है सारी, इसलिए समझो इन चीजों को। जैसे बच्चे बहुत बार कहते हैं ना, बाबा आप बनाते हो तो बहुत अच्छा लगता है खाना, बड़ा स्वादिष्ट बनता है, आप कोई भी सब्जी बनाओ, किसी भी प्रकार से बनाओ, बहुत सुंदर बनती है। बच्चे बाप का यही भाव है, बच्चों को बेहतरीन मिले, स्वादिष्ट से स्वादिष्ट हो जाए, बच्चे आनंद ले, दाल हो जो भी हो। बाप का भाव वही है ना, मुरली में भी वही भाव है कि इतना दूं ज्ञान या उतना दूं, समय की सीमा होती है, इसलिए मैं एक डेढ़ घंटे में, दो घंटे में मुरली पूरी करता हूँ, वरना मैं कितने तो घंटे ले सकता हूँ। यहाँ चल जाएगी पर वहां क्या करे, घर परिवार में हंगामे हो जाएंगे, वरना तो फिर बाबा छः छः घंटा चला देगा, मुझे कोई आपत्ति नहीं, ये तन चलाता हूं मैं। समझ है बच्चे, भाव का खेल है सारा। भाव को समझो, भाव को बच्चे, भाव समझे तो सब समझ में आ जाएगा, सब कुछ, सारी सृष्टि भाव से चलती है बच्चों।
भाव को समझो, हर कार्य भाव से होता है। भाव अगर नहीं है तो सब शून्यता हो जाएगी। भाव अगर नहीं है जीवन में, आत्मा का आनंद भाव से है, भोजन का आनंद स्वाद से है। ध्यान में रखना, वस्त्रों का आनंद तन से है। ये जो पोर्स है ना, किसी का शरीर अगर हमेशा गर्म हो उसको आनंद मिलेगा? स्वेटर पहने, कभी वूलन कैप पहने, मोजे पहने, नहीं मिलेगा बच्चे, आनंद ही नहीं आएगा उसको इन सारी चीजों का। कभी रेनकोट पहने, कभी कॉटन के कपड़े पहने, हर खेल भाव से चलता है बच्चे। भाव को समझो, भाव सब जगह यह है। तो बच्चे तुम अपने जीवन में भाव को देखो, अपने जीवन में हर बात को लेकर, फिर जीवन अच्छी बनेगी। जहां से तुम्हें दुख मिल रहा है, बड़ी बात बता रहा हूं, जहां से तुम्हें दुख मिल रहा है तुम ध्यान से चेक करना, उसके प्रति तुम्हारे अंदर जरूर गलत भाव है। ध्यान से अति गहराई से चेक करना, गलत भाव के बगैर दुख नहीं मिलता बच्चे। गलत भाव होता है तभी दुख मिलता है, वरना बच्चे दुख कभी नहीं आएगा। तुम भाव को देखो, कोई वस्तु हो तो उस वस्तु के प्रति गलत भाव है, कोई पदार्थ है जिसका तुम्हें आनंद नहीं आ रहा है, स्वाद नहीं आ रहा है, तो उसके प्रति गलत भाव है। कोई व्यक्ति है, आत्मा है, देवता है, कोई स्थान है, कोई क्लाइमेट है, तुम्हें उसका सुख नहीं मिल रहा है, भाव, भाव चेक करो बच्चे, बस वापस ले लो अपनी ऊर्जा। उसे कहकर एक तो क्षमा याचना करो कि हमसे आपको जो भी गलत ऊर्जा ट्रैवल हुई है, अशुद्ध भाव की ऊर्जा ट्रैवल हुई है, आपके पास पहुंची है, उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं और हमारी जो भी गलत ऊर्जा है हम अपने पास वापस लेते हैं, हमारी ऊर्जा हमारे पास वापस आ जाए। थोड़ा दुख दर्द होगा पर बच्चे उनका और आपका रिश्ता बदल जाए। सेकंड, वस्तु हो तो वस्तु का, पदार्थ हो तो पदार्थ का, व्यक्ति हो तो व्यक्ति का, आत्माएं हो तो आत्माओं का, सब बदल जाएगा क्षण में।
समझ की बात है, भाव का खेल है। आज जैसे देखो श्रावण का पहला दिन है, श्रावणी सोमवार है, सावन का पहला सोमवार। देख बच्चे क्या करते, कितने तो बच्चे मंदिर जाते हैं, जल चढ़ाते, दूध चढ़ाते, बेलपत्र, फूल, फल जो चाहे चढ़ाते हैं। बच्चों सब कर रहे हो, पर भाव क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये सब करने के पीछे का भाव क्या है? एक ही भाव है, ध्यान में रखना। जल पवित्र है, दूध पवित्र है, बेलपत्र सबसे शुद्ध पवित्र माना जाता है, सबसे शुद्ध, वो तेरे हाथ में है। एक ही संकल्प होता है, मेरे अंदर की जितनी अशुद्धि है वो सब उसमें आ जाए, स्वाहा। क्योंकि एक ही है दुनिया में जो मेरी अशुद्धि को समा सकता है, बाकी कोई है नहीं। क्षण में गई, पर वो भाव चाहिए पूरा। मेरे अंदर जो काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार है, उनके बाल बच्चे, वो सब स्वाहा। तुम भगवान को शुद्ध क्या दे सकते हो? मैं सिर्फ अशुद्ध लेने आया हूं। मैं जो पूर्ण शुद्ध हूं, पूर्ण सत्व हूं, उसे तुम क्या दोगे? क्या दोगे क्या बताओ? शुद्ध क्या है इस संसार में जो मेरे लायक है? तुम क्या दे सकते हो? कुछ भी नहीं बच्चे। मैं सिर्फ अशुद्ध लेने आया हूं, शुद्ध नहीं बच्चे। शुद्ध का मैं क्या करूं? मेरे किस काम का शुद्ध? अशुद्ध मुझ में आया, समाप्त, क्योंकि मैं संपूर्ण शुद्ध हूं। समझ की बात है सारी, पर हर कोई समझता नहीं। कहते हम शुद्ध जल चढ़ा रहे, शुद्ध दूध, शुद्ध बेलपत्र चढ़ा रहे, फल चढ़ा रहे। नहीं बच्चे, तुम शुद्ध नहीं चढ़ा सकते। वो सबसे पवित्र है, इसलिए तेरी सारी निगेटिव ऊर्जा वो खींचते हैं। और वो चढ़ाएगा कहाँ? कहीं इधर उधर तो नहीं फेंक सकता, किसी और में प्रवेश होगी। सीधा शिवलिंग के ऊपर समाप्त। समझ के बाद इसी कारण इस श्रावण मास में सबको शुद्धि की फीलिंग आती है, क्योंकि हर कोई किसी न किसी दिन पूरे मास में एक दिन ही सही दर्शन जरूर करता है।
छोटे मोटे मंदिर में, किसी न किसी मंदिर में। समझो इस चीज को, सारा समाप्त होता है। इसलिए बच्चों उसको चेक करो। तुम्हारा काम है तुम्हारे अंदर की अशुद्धि को चेक करना। एक बार तुमने चेक की, पता चली, उपाय बहुत है बाहर निकालने, पर बस चेक तो करो, तुम कंफर्म करो। ये ऐसे डायरेक्ट मत कहो मेरे अंदर सब काम क्रोध लोभ मोह अहंकार सब है। नहीं नहीं, मुझे क्लियर चाहिए, ये बकवास बात नहीं चाहिए, ये सब मैं नहीं सुनता। मुझे एकदम क्लियर चाहिए, कितना है क्या है, तू क्लियर बता, फिर हम आगे बात करते हैं। ऐसे कैसे ये है वो है वो है, नहीं नहीं, ये सब धंधा बाबा नहीं करता। समझ की बात है, तू क्लियर बता। देख बच्चे, यूनिवर्स की सेवा करने के लिए संपूर्ण शुद्ध बनना पड़ता है। पहले संपूर्ण शुद्ध बन, अपने अंदर कुछ भी कचरा ना रहे, फिर मजा आएगा, तुझे ही खुशी होगी। बहुतों को आप समान जो बनाना है ना, वो बनते जाएंगे, बनाना नहीं पड़ेगा। बनाता कौन है पता है? ध्यान में रखना, बनाता कौन है? जो बना नहीं, और जो बना है ना उससे बनते जाते हैं, उसे बनाना नहीं पड़ता। ध्यान में रखना, कोई भी आप समान बनाने की चेष्टा कर रहा है, अब समझ जाना ये बना हुआ नहीं है, इसलिए आप समान बनाने की चेष्टा कर रहा है। और जो बना है ना उसके संग में ही बनते जाते हैं। होश में आओ बच्चों, हर रूप से। तो बच्चे भाव को समाप्त कर, हर रूप से भाव समाप्त कर। अशुद्ध कौन सा अशुद्ध जो बचा हुआ है उसे निकाल। अशुद्ध भी भाव है और शुद्ध भी भाव है, ध्यान में रखना। अशुद्ध माया से आया हुआ भाव है, तेरी माया है, बाहरी माया को मत देख। और शुद्ध परमात्मा से मिला हुआ भाव है, तो अशुद्ध भाव है उसे समाप्त कर, है तेरे मन में, इसलिए ध्यान से बैठ, चेक कर और उसे समाप्त कर, तेरे बच्चे कल्याण की ओर बढ़ेगा। वरना कोई मतलब नहीं बनता बच्चे, किसी भी रूप से मतलब नहीं बनता। तू लौकिक परिवार के लिए सब कर रहा है, पर अंदर भाव अशुद्ध है, इसलिए तेरे करने की कोई कीमत ही नहीं है। तू माता पिता पति पत्नी बच्चे के रूप में हर पालना दे रहा है, हर प्रकार से संभाल रहा है, पर भाव अशुद्ध है, इसलिए तेरे करने की कोई कीमत नहीं रख रहा है। भाव शुद्ध रख, कुछ भी करने की जरूरत नहीं।
होता जाएगा। जिसको जो चाहिए तुझसे मिलता जाएगा, भरपूर होते जाएंगे। भाव शुद्ध रख, भाव को देख बच्चे, अपने अंदर कुछ भी कमी ना रख। श्रावण मास को इसी से गाया जाता है कि सारे कमियों को समाप्त करने वाला मास। और बाबा कहेगा ये पूरा संगम ही श्रावण है, एक मास क्यों मनाए, पूरा साल श्रावण। तुम एक मास अगर भाव विभोर हो रहे हो तो बच्चे ध्यान में रखना, ग्यारह मास गलतियां करोगे। ग्यारह मास मैं लिख के देता हूं तुम्हें। एक श्रावण में अगर भाव विभोर हो गए, श्रावण को लेकर रिस्पेक्ट दो, आगे बढ़ो, पर अगर भाव विभोर हो गए ना, ग्यारह मास गलतियां होंगी, ग्यारह मास बचे हुए। इसलिए गफलत मत करो किसी भी रूप से, तुम शांत रहो। पूरा साल श्रावण है, पूरा संगम श्रावण है। जब तक शिव परमात्मा इस धरा पर है तब तक श्रावण है, ध्यान में रखना। और श्रावण में किया क्या जाता है, एक मात्रा हटाते हैं, श्रवण किया जाता है। मुरली सुन, श्रवण माना सुनना, श्रीमत सुन, परिवर्तन निश्चित रूप से होगा, निश्चित रूप से। श्रीमत को पक्का कर, श्रवण करके सुन के, फिर देख परिवर्तन कैसे होता है। बच्चे चिंतन कर अपना और अपने को चेंज कर, फिर सारे यूनिवर्स की सेवा कर पाएगा। आज बैठकर चेकिंग करो, हमारे अंदर किसी के प्रति अशुद्ध भाव तो नहीं है, चेक करो। कोई कण भी हो, विष्ठा के प्रति भी घृणा ना हो। मैं नहीं कहता प्यार करो। सन्यासी वह जो चंदन और विष्ठा में समान रहे। विष्ठा की बदबू से, तुम बदबू कहते हो इसलिए मैं कह रहा हूं, विपरीत भाव में नहीं जाना और चंदन की खुशबू से उछलना नहीं। एक समान अवस्था, उसे योगी कहा जाता है। ये बस एक उदाहरण है। मना सुख आए दुख आए, एक समान अवस्था। निंदा हो या स्तुति हो, एक समान अवस्था। सम्मान मिले या अपमान हो, एक समान अवस्था, उसी को योगी कहा जाता है।
योगी को कोई हिला नहीं सकता, कोई चेंज नहीं कर सकता, वो बस अपने में बैठा। अगर जरा भी हिलते हो तो बच्चे अशुद्धता है। ध्यान से चेक करो उस अशुद्धता को और उस अशुद्ध ऊर्जा को बाहर करो। जब तक वो बाहर नहीं होती तब तक शुद्ध ऊर्जा प्रवेश नहीं हो सकती। बच्चों ध्यान में रखना, आज के संसार में बाबा के हिसाब से सब में डीमन प्रवेश है, किसी को पता भी नहीं, सब में प्रवेश। इसलिए मूड ऊपर नीचे होता है, क्योंकि डीमंस है, वो जी रहे, उनके अंदाज से जी रहे, उनके हिसाब से जी रहे। तेरे जितने चॉइस है ना मनमत, वो उन्हीं के, तेरी कोई मनमत नहीं। तू कभी आत्मा मनमत पर नहीं चल सकती, मैं जानता हूं तुझे। मनमत जिसके मन में चल रही डीमन है। बहुत सारे हैं बच्चे, ये सारे मनमत चल रही है, समझ की बात है। इसलिए बाबा ये भी कहता है इस देह से भी न्यारे हो जाओ। बच्चों ये तन अपने लिए नहीं बना था, ये उन्हीं के लिए बना था, अपने लिए कुछ नहीं। इसलिए बाबा ने ये दिया है। इस सृष्टि का जो है देवताओं की रचना अलग है, ये सारे मायावी तन है, डिमंस के लिए बने हुए तन है। तू गाली मत दे, ये उनका है ऑलरेडी तन, तू उनके तन में आकर बैठा है। इसलिए बाबा यही कहता है इस तन में भी अपने आप को मेहमान समझो, ये तन भी मेरा नहीं। अभी तन भी मेरा नहीं तो तन के संबंधी कहां से मेरे हो सकते हैं? बच्चे तुम्हें खबर भी नहीं, आसुरी शक्तियां बैठी है सारी, समझ की बातें सब में बैठी है ये, कोई नहीं जानता ये कैसी है। बच्चों होश में आओ। इसलिए बाप कहता है समर्पित हो जाओ, क्योंकि बाप के घर में ये नहीं होती। बाप के जो बन जाते हैं उनमें ये नहीं होती बच्चों। यहाँ की मैं बात कर रहा हूं खास, बाप के साथ जो चलते हैं उनमें ये शक्तियां नहीं रहती, इनका पार्ट पूरा हो जाता है। बाप के साथ चलते सिर्फ आत्माएं रहती, सिर्फ आत्माएं। समझ की बात है। इसलिए बच्चों जब तक तुम समर्पित नहीं होते, बाप के नहीं बनते, तब तक ये नहीं निकलेंगे। सब में है, तेरे माता पिता पति पत्नी बच्चे सब में है, ऐसी कोई बात नहीं है जहां ये नहीं है। और ये जो सारी सृष्टि बनी है ना, यहाँ जो मौज है ना, यहाँ जो आनंद है ना, ये उनके लिए है, ये उनका स्वर्ग है बच्चों। खान पान का आनंद, वस्त्र अलंकार का आनंद, घर व्यवस्था का, गाड़ी बंगले का आनंद, ये उनका है भाई, ये अपना नहीं है।
इसलिए बाप कहता है ये अपनी दुनिया नहीं है। पहली बात, ये अपना घर, ये अपना तन नहीं है, शरीर नहीं है, घर नहीं है, ये घर देह। दूसरी बात, यहाँ की हर व्यवस्था अपने लिए नहीं है बच्चों, हर व्यवस्था, ये सारी व्यवस्था उन्हीं के लिए है, सब कुछ ये उन्हीं के सुख है सारे। इसलिए यहाँ जो मिले जैसे मिले, प्रभु प्रसाद समझो और चलो, बाप की देन समझो और चलो, जो मिले जैसे मिले। पर बच्चे सबसे पहले बाप के पास पहुंचना चाहिए, तब ये ऊर्जाएं निकलेंगी, वरना नहीं निकलेंगे। सब में है, कोई छूटा हुआ नहीं। ध्यान में रखना इस बात को। सोने के लिए ऐसा गद्दा चाहिए, वैसे तकिया चाहिए, ये सब इन्हीं का है। खाने के लिए ऐसा भोजन चाहिए, ये सब इन्हीं का है। समझो इन चीजों को ध्यान से, होश में आ जाओ पूर्ण रूप से बच्चों। तो ये सारी समझ की बात है, जिसको समझे उसको समझे, जो नहीं समझ पाया वो नहीं समझ पाया, कुछ नहीं कर सकते। इसलिए घड़ी घड़ी चेक करो, तुम्हारे अंदर ऐसी कोई ऊर्जा उपस्थित है क्या? ये काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ये उनके लिए बने हैं, इनके बाल बच्चे उनके लिए बने हैं, उसी से वो जीते हैं। काम से वो भोग का आनंद लेते हैं, क्रोध से जोश का आनंद लेते हैं, लोभ से खान पान वस्त्र अलंकार का आनंद लेते, मोह से सब इकट्ठा करते हैं, अहंकार से दूसरों को दिखाते हैं। ये उनके लिए बना हुआ है। इसलिए बाप कहता है देह और देह के संबंधों को भूलो, छोड़ो, बाप के बनो, ईश्वरीय परिवार के बनो, ब्राह्मण परिवार के बनो। बच्चों समझो ज्ञान को, प्रैक्टिकली समझो, ऐसे अपने मन मत से नहीं चलो। समझ की बात है। तुम्हारा लौकिक परिवार ज्ञान में नहीं चलता, जिसको जो करना है करने दो। ज्ञान में चलता है तो भी जो करना है करने दो, तुम्हें क्या लेना देना है। तुम उनके किसी भी बात में मत जाओ। तुमने उनका कोई पार्ट रोका तो तुम्हारे नसीब में आएगा। ध्यान में रखना बच्चे, तुम किसी को लौकिक परिवार में तुम्हारा बच्चा भी क्यों ना हो, अधिकार से बात नहीं कर सकते, आत्मा है वो, ध्यान में रखना। और यही होता है बच्चों, जब आप किसी से अधिकार से बात करते हो, प्यार से नहीं, अधिकार से, तो उस तरीके की डेमोनिक ऊर्जा आपके अंदर प्रवेश होती है और आपका योग बल उसे मिल जाता है। इसलिए कभी भी आप अधिकार से बात करो और देखो क्या होता है स्टेट में, स्टेट ऑफ कॉन्शियसनेस चेक करो, आपको महसूस होगा कि गिर गए, स्थिति नीचे आई और आपको ये भी दिखेगा उसकी स्थिति ऊपर उठ गई, क्योंकि उसकी ऊर्जा आप में आई, आपकी ऊर्जा उसमें गई। उसकी जो आई अशुद्ध आई, आपकी जो गई जितनी भी है वो शुद्ध गई, क्योंकि अधिकार से बात किया। संभल कर रहना बच्चे, ध्यान देना इस बात पर। यहाँ हर किसी का अपना पार्ट है, कोई किसी के पार्ट को चेंज ना करे। जिसको जो करना है करने दो, जिसको जैसे चलना है चलने दो। जब तक तुम्हें कोई कुछ पूछता नहीं, तुम्हारे बच्चे भी क्यों ना हो छोटे छोटे, तुम उन्हें मार्गदर्शन नहीं कर सकते। उन्हें अगर मार्गदर्शन किया तो तुम मार्ग से भटक जाओगे। ध्यान में रखना, ब्रह्मा के भी छोटे छोटे बच्चे थे, ब्रह्मा ने बस नाम का बताया, बाकी चलो ना चलो। समझो इस चीज को, सब में यह ऊर्जाएं प्रवेश है, सब में। तुम जो अन्न खाते हो वो अन्न उन्हीं का है, तुम जो वस्त्र पहनते हो वो वस्त्र उन्हीं के हैं, हर चीज उन्हीं की है, क्योंकि ये सारी सृष्टि उन्हीं की है। इस सृष्टि पे हमें परिवर्तन के लिए इतनी सी जगह मिली है, इनफ है, बहुत है बच्चे, क्योंकि एक तो यहाँ हमारा कुछ भी नहीं है। ध्यान में रखना इस बात को, समझ की बात है। इसलिए बच्चे चेक करते रहो, इन ऊर्जाओं को मुक्त करो, और तुम मुक्त ना हो जाए वो ऊर्जा तो अपने आप को मुक्त रखो। ध्यान दो इस बात पर, बाकी तुम्हारी अपनी मर्जी। इसलिए देह और देह के संस्कार अलग होते हैं और आत्मा और आत्मा के संस्कार अलग होते हैं। देह की सारी बातें अलग होती है, आप ध्यान से चेक करना, और आत्मा की सारी बातें अलग होती है। बच्चों होश में आओ, ज्ञान को ध्यान से समझो, गफलत नहीं करो, होश में आ जाओ। और बच्चों जब तक तुम बाप के नहीं बनते तब तक तुम ब्राह्मण नहीं हो। जब तक तुम समर्पित नहीं होते मेरे बच्चों तब तक तुम ब्राह्मण नहीं हो। ब्राह्मण की बजाय डीमन हो। ब्राह्मण और डीमन चॉइस तुम्हारी है। जिस दिन तुम परमात्मा के बन जाओगे तब तुम ब्राह्मण कहलाए जाओगे। सेवन डेज कोर्स करने से, रेगुलर मुरली अटेंड करने से कोई ब्राह्मण नहीं बनता।
ऐसे थोड़ी है बच्चे ब्राह्मण, नहीं बच्चे, ऐसे नहीं होते। परमात्मा के बनने के बाद ही तुम्हें ब्राह्मण का टाइटल मिलेगा, तब तक तुम ब्राह्मण का टाइटल नहीं ले सकते। ब्राह्मण नहीं हो तो डीमन हो, डीमन मनासुर, बात समाप्त। समझ की बात है बच्चे, इन बातों को समझो बच्चों, गफलत नहीं करो। मैं क्यों कह रहा हूं समर्पण समर्पण समर्पण? मुझे कोई काम धंधा नहीं है क्या ये बात कहने के अलावा? बच्चों तुम्हारे कल्याण के लिए कह रहा हूं। घर गृहस्थ में रहकर कितना भी पुरुषार्थ करो, तुम डीमन ही हो, ब्राह्मण नहीं हो। ऐसे अगर होता तो बच्चे जितने भी असुर हैं जिन्होंने तपस्या की है कड़ी, रावण से लेकर सभी, क्यों नहीं ब्राह्मण बने? क्यों नहीं ब्राह्मण सो देवता बने? असुर ही क्यों रहे? क्योंकि तपस्या संसार में रहकर की, वरदान भी संसार का मांगा और संसार में ही उछल कूद की और समाप्त हो गए। वही गण, वही देवताएं आए, सब देवता बन गए छोटी मोटी तपस्या करके। कभी आपने सुना है शास्त्रों में गणों ने कोई तपस्या की फिर जाके गण बने? देवताओं ने कोई कड़ी तपस्या की इंद्रलोक के, ब्रह्मलोक के, विष्णुलोक के, और फिर वो देवताएं बन गए। वो तो बस बनना होता है, जैसे उस बिरादरी में शामिल हो गए देवता बन गए। संसार में रहकर कितनी भी तपस्या की, रावण ही रहोगे, भस्मासुर ही रहोगे, हिरण्यकश्यप ही रहोगे, बदल नहीं पाओगे बच्चे। कंस ही रहोगे, दुर्योधन ही रहोगे, बदल नहीं पाओगे। बदलने का एक ही उपाय है, परमात्मा के बन जाओ। सिंपल बात है, सिंपल। आप हमें बताना, कोई महाअसुर है, वो आके परमात्मा का बन गया, किसी भी लोक में, ब्रह्मलोक, विष्णुलोक, वैकुंठ या फिर शिवलोक, कैलाश, शंकर लोक, महादेव लोक, आके बन गया। परमधाम की बात निराली है, मैं इन तीन लोकों की बात कर रहा हूं। उस दिन से उसे क्या कहेंगे? असुर कहेंगे? अगर बन गया तो समाप्त हो गया असुरत्व। बाकी संसार में रहकर कितना भी पुरुषार्थ करो, असुर ही रहोगे। इसलिए बच्चों बाप कह रहा है, बाप के बनो।
क्योंकि जब तक बाप के नहीं बनते ब्राह्मण नहीं कहलाए जा सकते, असुर ही कहलाए जाओगे। पहले बाप के बनो, कुछ भी हो जाए। बाप के बनने के बाद ब्राह्मण पने की यात्रा स्टार्ट होगी, यात्रा स्टार्ट होगी। तब तक असुर। मर्जी आपकी, बाप का काम है बताना, जो अच्छा लगे करो। पर बच्चों ध्यान में रखना, ब्राह्मण वही जो परब्रह्म का बना, बाकियों को ब्राह्मण नहीं कहलाया जा सकता। और जब तक ब्राह्मण नहीं बने हो पढ़ाई नहीं पढ़ पाओगे। कोई कहेगा मन से हम बाबा के बने, बहुत अच्छी बात है बच्चे, फिर मन से मैं तुझे पद दे देता हूं, साकार में नहीं देता, मन से वर्षा देता हूं, चलेगा? मन से महल माड़िया देता हूं, मन से सतयुग देता हूं, चलेगा? सत्य में नहीं देता, मन से देता हूं। सत्य में बन और सत्य में ले। समझ है बच्चे। कोई कहते हम तो बाबा के ही है, मैं भी कहता हूं सतयुग तेरा ही है, पद तो तेरा ही है, अष्टरत्न तू ही है। बच्चे कहेंगे बाबा आपने तो कहा था, मैं कहूंगा तूने भी तो कहा था, जैसे तूने कहा वैसे मैंने कहा। बच्चे ध्यान में रखना, तुझे करना ही पड़ेगा तब प्राप्ति होगी, नहीं कर सकता प्राप्ति नहीं होगी, बाकी मर्जी तेरी। बहुतों को आप समान बनाए, आराम पसंद ना हो। कौन से बच्चे? जो बन चुके हैं। प्रश्न है, तुम ब्राह्मण बच्चे कौन से बोल कभी भी बोल नहीं सकते हो? उत्तर है, तुम ब्राह्मण ऐसे कभी नहीं बोलेंगे कि हमारा ब्रह्मा से कोई कनेक्शन नहीं, हम तो डायरेक्ट शिव बाबा को याद करते हैं, बिना ब्रह्मा बाप के ब्राह्मण कहला नहीं सकते। जिनका ब्रह्मा से कनेक्शन नहीं, अर्थात जो ब्रह्मा मुख वंशावली नहीं, वह शूद्र ठहरे। शूद्र कभी देवता नहीं बन सकते हैं। समझ की बातें सारी। बच्चे देख अपने आप को, अपने आप को चेक कर, देख वापस वही बात है ब्राह्मण और ब्रह्मा की।
ब्राह्मण कभी नहीं कह सकता कि हमारा ब्रह्मा से कोई कनेक्शन नहीं है। बच्चे, वर्षा नहीं मिलेगा। ब्राह्मणों को वर्षा ब्रह्मा से ही मिलता है, ध्यान में रखना। तुम देखो, अपने आप को चेक करो, सब समझ की बात है सारी। बहुत बच्चे ऐसे ही चलते रहते हैं, कहते हैं ब्रह्मा बाप से कोई संबंध नहीं, ब्रह्मा से हमारा कोई कनेक्शन नहीं। बच्चे अगर ब्रह्मा से कनेक्शन तोड़ दिया तो उत्पत्ति नहीं होगी तुम्हारी, क्योंकि ब्रह्मा के द्वारा ही उत्पत्ति होती है। ध्यान में रखना, जन्म ब्रह्मा के द्वारा ही होता है। तुम्हारे जीवन में ब्रह्मा ही नहीं तो तुम्हारा ब्राह्मण जन्म हो ही नहीं सकता। न कोई जन्म होगा कल्प में, क्योंकि तुम्हारा ब्रह्मा से कनेक्शन ही नहीं। इस सृष्टि से कण कण से पूछो ब्रह्मा से आपका क्या संबंध है, सब बताएंगे हमारा पिता है, हम ब्रह्मा के संकल्प से बने हैं। हर कण कण कहेगा इस सृष्टि का, और तुम कहते हो तुम्हारा कोई कनेक्शन नहीं। ऐसे जो बच्चे कहते हैं उनके लिए बाप का वरदान है। जो कहते हैं ब्रह्मा से हमारा कोई कनेक्शन नहीं, उनके लिए मैं कहता हूं मेरा आपसे कोई कनेक्शन नहीं, मैं आपको नहीं जानता, मैं आपको नहीं पहचानता। I don't know who you are, मुझे नहीं पता तुम कौन हो। समझ है बच्चे, मैं पहचानता ही नहीं तुझे। तू अगर ब्रह्मा को नहीं पहचानता मैं, तो मैं तुझे नहीं पहचानता। बात समाप्त होगी। अब बोल, अब कहां से वर्षा लेगा? कहते हम तो डायरेक्ट शिव बाबा को याद करते हैं, आत्मिक स्थिति का आता पता नहीं, और कहते डायरेक्ट शिव बाबा को याद करते हैं। कैसे पॉसिबल है बच्चे? शिव बाबा पता है तुझे, उसके सारे गुण और कर्तव्य जानता है? बत्तीस जो है पता है क्या तुझे गुण और कर्तव्य? लर्न किए अंदर जानता है? दस बता सकता है, बीस बता सकता है, बिना आ उ हाँ ये अ ये किए बता सकता है? डायरेक्ट ऐसे फटाफट बीस दस पंद्रह कहते शिव बाबा से कनेक्शन। समझ की बात है बच्चे, बिना ब्रह्मा बाप के ब्राह्मण कहला नहीं सकते। ब्रह्मा बाप के बिना कोई अपने आप को ब्राह्मण कह नहीं सकता। There is no Brahma, there is no Brahman, finished. मैं नहीं जानता किसी को भी।
जिनका ब्रह्मा से कनेक्शन नहीं, अर्थात जो ब्रह्मा मुख वंशावली नहीं, वह शूद्र ठहरे। बच्चे समझा? अगर ब्रह्मा से कनेक्शन नहीं है तो तू शूद्र है। बात समाप्त। जिनका ब्रह्मा से कनेक्शन है वही ब्राह्मण है, बाकी सभी शूद्र है। विचार कर बच्चे, शूद्र कभी देवता नहीं बन सकते हैं, शूद्र कभी देवता नहीं बन सकते। इसलिए अभी तू अगर शूद्र है तो देवता बनने की चेष्टा ना कर, क्योंकि तेरा कनेक्शन नहीं है। और इतनी बड़ी बड़ी बातें कहता है, शिव बाप से डायरेक्ट कनेक्शन है, तो शिव बाप की श्रीमत पर कितना चलता है? समर्पण किया है, उसका बना है, संपूर्ण स्वाहा हुआ है, कनेक्शन है ना तेरा? कहां पर है तेरा कनेक्शन? बस तेरे संसार में है और संसार के स्वार्थ में। बच्चों बाप क्यों कहता है इच्छा मात्रम अविद्या बनो? ये जो डीमन बैठे तेरे अंदर वही इच्छा प्रकट करते हैं हर घड़ी। ये खाए, वो पिए, ये पहने, ये आ जाए, ये करे, ये मन मत यही चलाते हैं। इच्छा इन्हीं की है, योग बल तुझ आत्मा का। उस खाने पीने में, उठने बैठने में, जागने सोने में, व्यवस्था में, करने में योग बल आत्मा का समाप्त होगा, योग बल, और इच्छा इनकी पूरी होगी। इसलिए बाप कहता है इच्छाओं के पीछे भागो नहीं। ये इच्छाओं के डिमॉन्स होते हैं जो आपको चलाते हैं। समझदार बनो बच्चे, हर बात को लेकर सारी समझ की बातें हैं। होश में आ जाओ पूर्ण रूप से। ये सारी सृष्टि इन ऊर्जाओं से भरी हुई है। ऐसी कोई जगह नहीं, ऐसा कोई स्थान नहीं जहां ये नहीं। ज्यादा नहीं बच्चे, एक सेकंड भी तुझे तेरी लाइट नहीं दिख रही, ये प्रवेश हो गए, ये इमर्ज हो गए, एक सेकंड। इसलिए बाप कहता है संपूर्ण आत्मिक स्थिति में रहो, 24 घंटा नींद में भी आत्मिक स्थिति रहे, तब बच्चे तू सेफ रहेगा। लाइट है तो ये नहीं आते, और लाइट नहीं है आए, फिर क्या क्या इच्छा है, क्या क्या संकल्प, क्या क्या बातें होंगी। एक सेकंड भी इनफ है। एक सेकंड तुझे तेरी लाइट नहीं दिख रही, आ गए। जैसे लाइट देखी मुक्त हो गए, चले गए। वो लाइट ही ऐसी, इसलिए तुझे कंटिन्यूअस उस लाइट में रहना पड़ेगा, तेरे पास कोई उपाय नहीं।
जिस जिस घड़ी तू लाइट नहीं देख पा रहा है, ये इमर्ज है तेरे अंदर, सारे के सारे लाइट तुझे देखना ही पड़ेगा, तेरे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, ऑप्शन ही नहीं। मुरली बुद्धि में क्यों नहीं जाती? क्योंकि लाइट इमर्ज नहीं है। लाइट इमर्ज नहीं माना ये सब इमर्ज है। अभी ये सब इमर्ज है तो मुरली नहीं सुनेंगे, ये मुरली नहीं जाती बुद्धि में, कैसे जाएगी? श्रीमत नहीं जाती बुद्धि में। समझ है बच्चे, सारी ऐसी बात। बाप के पास बच्चे आते हैं, बाप महाकाल रूप में जाता है, किस लिए? इन्हें निकालने के लिए। कोई कहता है हमने कभी किसी की डांट नहीं सुनी, न माता की, न पिता की, न टीचर की, न पति पत्नी, न बच्चों की। दो कौड़ी के तेरे अंदर की ऊर्जा निकाल रहा हूं, डांट नहीं लगा रहा हूं, और तेरी क्या औकात कि मैं तेरे ऊपर काम करूं, तुझे अच्छा बनाऊं। तेरा कहीं से भाग्य खुला था, मेरे सम्मुख आया है। इन डिमॉन्स को मुक्त कर रहा हूं महाकाल रूप में, और तुझे डांट लग रही है। मुबारक हो तेरे डिमॉन्स, कभी नहीं निकलेंगे, संभाल अभी नहीं, कभी नहीं निकलेंगे। जिनको महाकाल के डांट को लेकर गुस्सा आया है ना, वरदान देता हूं, ये कभी नहीं निकलेंगे। वरदान है मेरा, दम है तो निकाल के दिखा, चैलेंज करता हूं मैं तुझे। निकाले ना तूने तो मैं हार गया, दम है तो अभी निकाल डिमॉन्स को। और ध्यान में रखना, तुझसे ज्यादा वो मेरी आज्ञा मानते हैं, वो भी मेरे ही बच्चे हैं, उनका बस पार्ट है। अब है ना, तू निकाल के दिखा, तुझ में इतनी ताकत है ना, महाकाल के शब्दों की तुझे डांट लगती है, अभी निकाल के दिखा। I want to सी, मुझे भी देखना है तू कैसे निकालता है। अभी मजा कर उनके साथ और वो देख तेरे साथ कैसा खेल खेलते हैं। महाकाल की बातों का गुस्सा आता है तुझे, तेरे लिए कर रहा है ना वो, उसको कोई चिल्लाने का शौक है क्या कि वो चिल्लाए पूरी ताकत लगा के? समझ में नहीं आता वो किस लिए कर रहा है, समझ की बात है। अभी मजा कर उनके साथ, बड़ा शौक है ना, समझ की बात है सारी।
ऐसे बच्चे यज्ञ में कभी नहीं आने चाहिए, बाबा के हिसाब से, बाबा के हिसाब से। कोई कहता है हमारी क्या गलती थी, बाबा ने डांट लगाई, तेरी एक ही गलती थी, डेमॉन्स लेके आया है और उससे मैं निकाल रहा हूं, तेरी कोई गलती नहीं। निकालना है या नहीं निकालना है बोल, नहीं निकालना है तो हर्जा नहीं, तू निकल जा, या तो डिमॉन्स निकलेंगे या तू निकल जाएगा, दोनों में से एक होगा। मेरे साथ किसे रहना है बताओ। समझ की बात है सारी, बच्चे समझ नहीं पाते। इसलिए बच्चों होश में आ जाओ, गफलत नहीं करो। हर बात में ये है, अपनी जीवन जी रहे, वो उनका खेल खेल रहे, उनका पाड़ बजा रहे, तेरा यहाँ कुछ भी नहीं। जिस तन में तू बैठा है वो तन भी तेरा नहीं, ध्यान में रखना, उन्हीं का है वो। उनके तन में तू बैठा है, तेरे तन में वो नहीं बैठे, उनके तन में तू बैठा है। इस बात को ध्यान से समझ। इसलिए मैं कहता हूं तन के पीछे मत लगो। तन को ही सजाने में, संवारने में, ओके रखने में, ये पूरा डेमोन कॉन्शियसनेस में है। तन के पीछे जो लगा है, अच्छा खाना, अच्छा पीना, अच्छा सोना, अच्छे से नहाना धोना, अच्छे कपड़े, अच्छी व्यवस्था, इसकी आत्मा ही नहीं। समझ है बच्चे, पता है ना, बाप कहता है माया आत्मा को चुरा के लेके गई है। तुम्हारी आत्मा उनके लोक में है और उनके सारे तुम्हारे लोक में तुम्हारे तन में बैठे हैं। खेल उल्टा हुआ है। श्रीमत पर चलने के बाद समर्पित होकर आत्मा वापस आती, तब तक नहीं आती। अभी दूर से जितने बच्चे मुरली सुन रहे, वो प्रयास एक ही चल रहा है कि ये समझ मिले और किसी दिन तीर लग जाए और वो यहाँ आ जाए, फिर उनकी आत्मा वापस आएगी। तब तक नहीं आ सकती जब तक आप बाप के नहीं बनते, आप में आत्मा नहीं है। जो पुरुषार्थ हो रहा है ना आपका, वो ऊपर से नीचे हो रहा है। जहां जिस लोक में आपकी आत्मा अटकी है वहां वो संकल्प उठ रहा है। अभी जो ये मुरली सुन रहे हैं ना, ये मुरली वहां सुन रहे हैं, यहाँ नहीं है। ये जहां सुन रहे हैं ना वहां कोई मुरली नहीं सुन रहा है। यहां से मुरली वहां जा रही और वहां से मुरली वहां सुन रहे, जिस लोक में इनकी आत्मा है। सेंस करना है तो सेंस करके देखो आत्मा कहाँ है, चेक करके देखो, वहां नहीं है जहां तुम बैठे हो, आत्मा ऊपर है। तीर लगाना कि बाप का बनना है, लगा तीर, तुमने डेट डिसाइड की, बाप का बनना है, आत्मा नीचे आती। बस डिसाइड किया तो भी, पर ऐसे नहीं बनेंगे अगले साल, दो साल के बाद, चार मास, अभी इसी घड़ी। जैसे डिसाइड किया, कॉन्शियसनेस चेंज होता है। नहीं, हमें समर्पित होना है, बाबा का बनना है। कॉन्शियसनेस स्विच, वो क्या हुआ? आत्मा नीचे आई। ध्यान दो इस बात पर। इसलिए जितने भी बच्चे दूर से मुरली सुन रहे हैं, मेरे बच्चों ऊपर हो, उनको कह रहा हूं मैं, आप ऊपर हो, उनको बता रहा हूं, आप में नीचे आत्मा नहीं है। आप अपने आप को पूछो, अभी भी चेक करो, आप में आत्मा है, देखो, चेक करो, ध्यान से चेक करो, पूरा महसूस हो रहा है या नहीं हो रहा है, चेक करो। आपकी आत्मा माया के लोक में, तुम्हें लगता है माया के लोक में माया किसी में आत्मा को ठहरने देगी? Not possible. सारे रावण के जेल में कैद है, इसी का गायन है। तैतीस करोड़ आत्माएं रावण के जेल में थे, देवताएं, इसी का गायन है। उसी के जेल में वही कारोबार चल रहा है। समझ की बात है। कोई कहते थे, कहता है शास्त्रों में कहावत की बात कि कुबेर भी बर्तन धो रहे थे उनके घर में, रावण के। ये वही बात है। तू क्या कर रहा है घर परिवार में? खाना बना रहा है, बर्तन धो रहा है, कपड़े धो रहा है, नौकरी कर रहा है, बिजनेस कर रहा है, घर की सफाई कर रहा है, परिवार का ध्यान कर रहा है। ये सब क्या है? रावण का ही कारोबार है ना। ईश्वर के घर में ईश्वरीय सुखों में पल रहा है। समझ है बच्चे, इसलिए बाप कहता है बनो। आत्मा नहीं मिल सकती बच्चे वापस। तैतीस करोड़ आत्माओं को समर्पण करना ही पड़ेगा, तब उनकी आत्माएं वापस आएंगी। मैं अभी कहता हूं आप सभी को, कम से कम दो करोड़ आंकड़ा तो मैंने बता दिया सतयुग का, पर कुल मिला के उससे भी ऊपर है। पर देवी देवताओं के तैतीस करोड़ आत्माएं समर्पित होंगी, वरना आत्मा नहीं मिलेगी वापस। ऐसे कैसे आत्मा मिलेगी भाई? माया लेके गई है, तुम्हें नहीं पता कॉन्ट्रैक्ट कब का साइन हो चुका है। यहाँ के लोग तो अभी डेविल के साथ कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, सेटन के साथ, यहाँ का सुख मिले। तुमने तो कब का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, तुम्हें खबर भी नहीं है।
तुमने कब का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है? तुम जानते भी नहीं हो सारी बातों को। समझ की बात है। अनकॉन्शियसली तुमने बहुत कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है। तुम्हें पता है ये सारी बातें? तुम कभी सॉफ्टवेयर या ऐप डाउनलोड करते हो, बरोबर है? वह एक एग्रीमेंट आता है, पढ़ा है कभी? पता है उसमें क्या है? बात समाप्त। तुमने क्या साइन किया है जानते हो क्या? किसको एग्रीमेंट टिक किया है जानते हो क्या? ऐप को ऐसे ही करते हो ना, एग्री क्लिक करते हो, कितने बड़े पेजेस होते हैं वो, उसके अंदर क्या क्या लिखा है जानते हो? एक ऐप देने के लिए इतनी सारी बातें हो सकती है, एक सॉफ्टवेयर देने के लिए इतनी सारी बातें हो सकती है। ऐसे अनगिनत जगहों पर तुमने कॉन्ट्रैक्ट साइन किए हैं, तुम्हें खबर भी नहीं है बच्चों किसी भी बात की, तुम जानते भी नहीं हो। समझदार बनो बच्चों। इसलिए ये तो मैं अभी की बात कह रहा हूं, ऐसी पुरानी बातें अनगिनत हो चुकी हैं, अनगिनत। तुमने जो अपनी मन्नतें मांगी है सांसारिक देह से संबंधित भक्ति मार्ग में, दुनिया मेरी है ये, तो किसने पूरी की, किसका रूप लेकर की? समाप्त बात। तुम बन गए उनके, कब के बन चुके हो? वो देवी देवताओं का रूप लेकर आए। शास्त्रों में दिखाते हैं, आप बताना बरोबर है कि नहीं, कि असुर शंकर जी का भी रूप लेकर आते थे, पार्वती का रूप लेकर भी आते थे, बरोबर है? तो देवी देवताएं क्या चीज है उसके आगे कहानियों में दिखाते हैं शंकर पार्वती का जिनके अवतार दिखाए, रूप लेकर आते, तो बाकी छोड़ी दो छोटे मोटे देवी देवताएं, सारी तुम्हारी इच्छाएं उन्होंने पूरी की, ध्यान में रखना। और उन सारे कॉन्ट्रैक्ट से तुम्हारी आत्मा उनके पास है, इसलिए बाप कहता है समर्पण करो, बाप के बनो, आत्मा वापस मिलेगी। क्योंकि एक बार परमात्मा के बने, कॉन्ट्रैक्ट भी यही साइन हुआ है, सबको बताना चाहता है बाप कि जब तक तुम परमात्मा के नहीं बनते तुम्हारी आत्मा लौटाई नहीं जाएगी। ये तुमसे साइन हुआ है। और चिंता मत करो कब किया कैसे किया, ड्रामा के अंत में हर बच्चे को दिखाऊंगा कब कौन सी जगह किस प्रकार से किया है, किस इच्छा को पूरा करने के लिए किया, सबको दिखाऊंगा विजन में, साक्षात्कार में, सबको क्लियर करूंगा मैं, चिंता मत करना।
इसलिए बच्चों, जब तक परमात्मा के नहीं बनते, तुम्हारी आत्मा नहीं लौटाई जाएगी। माफ करना, पर सत्यता बता रहा हूं। बाकी तुम्हें जो अच्छा लगे, मर्जी तुम्हारी, तुम्हें जो अच्छा लगे करो, समझ की बात है सारी। तुम फंस चुके हो पूर्ण रूप से और परमात्मा आया है निकालने के लिए। तुम समझने के लिए राजी नहीं हो, तुम और अटकते जा रहे हो और फंसते जा रहे हो। समझो इन चीजों को, सारी बातों को। जल्द से जल्द बाप के और ईश्वरीय परिवार के बन जाओ, फिर निकल जाओगे सारी बातों से। कॉन्ट्रैक्ट ही ऐसा साइन हो चुका है और तुम्हें लगता है बाबा ऐसे बता रहा है, नहीं होना समर्पण। तुम्हें जो ठीक लगे करना। तुम्हें लगता है ना बाबा बस ऐसे ही बता रहा है ताकि हम समर्पित हो जाए, बाबा के बन जाए, इसलिए बाबा अनगिनत अनेक अनेक बातें कह रहा है। तुम्हें जो ठीक लगे करो बच्चे, मेरी बात को झूठ समझो और तुम्हारे हिसाब से चलते रहो। और क्या कहूं मैं, मेरा काम है सत्य बताना। तुम मुझसे मानो या ना मानो, वो तुम्हारी अपनी चॉइस है, तुम्हारी अपनी मर्जी है, तुम्हारी अपनी जीवन है, जो चाहे करो। मैं जोर जबरदस्ती तो नहीं कर सकता कि इसे एक्सेप्ट ही करो। समझो इन चीजों को। इसलिए जब तक बाप के नहीं बनते कोई, आत्मा वापस नहीं मिलेगी। कुछ भी करो बच्चे, आत्मा वापस नहीं मिलेगी। जब श्री राम जी आए लंका में, श्री रावण मुक्त हो गए, तब जाके 33 करोड़ देवी देवताएं मुक्त हो चुके। कब? जब श्री राम जी के बने। ये परमात्मा की कहानी है। 33 करोड़ को परमात्मा का बनना ही पड़ेगा। और अगर इसके अलावा कोई उपाय हो तो मुझे भी बता दो, और आसान होगा। मैं यही चाहता हूं कि कोई इधर उधर ना हिले, अपने घर बैठे अच्छे से पुरुषार्थ करे, खाए पिए मौज करे, परिवार में सुख से चले, माता पिता पति पत्नी बच्चे, नौकरी धंधा करे और बाबा को याद करे, मुरली पढ़े, अमृत वेला करे, नुमाज शाम करे, ऊंची अवस्था बने। मैं खुद यही चाहता हूं, पर बच्चे ये पॉसिबल ही नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है। मैं खुद चाहता हूं, मैं क्यों चाहूं तुम इन सारे झंझटों को अपने जीवन में बुलाओ, नौकरी छोड़ना, बिजनेस बंद करना, परिवार छोड़ना, मैं क्यों झंझट खड़े करूं किसी के जीवन में? पर इसके अलावा कोई उपाय ही नहीं है बच्चों।
मैं क्यों कहूं किसी को संपूर्ण स्वाहा हो जाओ, पर इसके अलावा कोई उपाय नहीं है। तुम्हारा घर भी उन्हीं का है, तुम्हारी जमीन जायदाद भी उन्हीं की है, तुम्हारा सब कुछ धन भी उन्हीं का है। बच्चे मौका मिला है, उनका है, तेरे नाम पर है, अपने नाम से स्वाहा कर और अपना भाग्य पा। समाप्त हो गई बात। बच्चे मैं भी चाहता हूं तू जहां है वहां रहे, सुखी रहे, पर उपाय नहीं है कोई। परमात्मा का बनने के अलावा मुक्ति और जीवन मुक्ति का कोई उपाय नहीं हो तो मुझे भी बता दो, अच्छा होगा, मैं सभी बच्चों को बता पाऊंगा और बच्चों की चिंता समाप्त हो जाएगी कि नौकरी कैसे छोड़े, बिजनेस कैसे बंद करे, परिवार कैसे छोड़े। कोई उपाय हो तो मुझे बताओ, मैं सबको बता दूंगा। मैं किसी को चिंता में नहीं डालना चाहता, मैं सबको चिंताओं से मुक्त करना चाहता हूं, पर उपाय एक ही है बच्चे, मेरा बनना पड़ेगा। मैं भी क्या करूं, ड्रामा में उपाय ही ऐसा रखा है अंत वाला कि परमात्मा का बनने बिगर मुक्ति जीवन मुक्ति नहीं पा सकते। अभी उपाय ही ऐसा है तो करे क्या? समझ है बच्चे, बाकी तुम्हारी अपनी मर्जी। ध्यान में रखना, जो सीख सकते हो, जो समझ सकते हो समझो, और जो कर सकते हो करो। पर जब तक परमात्मा के नहीं बनते, मुक्ति जीवन मुक्ति नहीं मिलेगी मेरे बच्चों। बाकी आपकी मर्जी। ड्रामा बच्चों, ओम शांति। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
हम रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को कदम गुना कदम की भी कदम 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 गुना याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते नमस्ते। अच्छा, ओम शांति।
धारणा के लिए मुख्य सार है एक नंबर, नए नए सेंटर्स की वृद्धि करने के लिए आप समान बनाने की सेवा करनी है। सेंटर्स खोलते जाना है, एक जगह पर बैठना नहीं है। दो नंबर, फूलों का बगीचा तैयार करना है। हरेक को फूल बनकर दूसरों को आप समान फूल बनाना है। किसी भी सेवा में देह अभिमान न आए। वरदान है सर्व पदार्थों की आसक्तियों से न्यारे अनासक्त प्रकृति जीत भव।
अगर कोई भी पदार्थ कर्मेंद्रियों को विचलित करता है, अर्थात आसक्ति का भाव उत्पन्न होता है, तो भी न्यारे नहीं बन सकेंगे। इच्छाएं ही आसक्तियों का रूप है। कई कहते हैं इच्छा नहीं है लेकिन अच्छा लगता है, तो यह भी सूक्ष्म आसक्ति है। इसकी महीन रूप से चेकिंग करो कि यह पदार्थ अर्थात अल्पकाल सुख के साधन आकर्षित तो नहीं करते हैं। यह पदार्थ प्रकृति के साधन है। जब इनसे अनासक्त अर्थात न्यारे बनेंगे तब प्रकृति जीत बनेंगे। बच्चे ध्यान में रखना इस बात को। अभी जो बात कर रहा हूं मैं, इच्छा, अच्छा, ये उनको लगता है अच्छा, अरे ये बड़ा अच्छा है, वो बड़ा अच्छा है, ये चीज अच्छी है, वो चीज अच्छी है। डिमन ध्यान में रखना, ये सारे डिमन है, संभल कर चलना इनसे। कुछ भी अच्छा ना लगे परमात्मा के अलावा, कोई इच्छा ना हो परमात्मा की याद के अलावा, कोई इच्छा ना हो। ये अल्पकाल के सुख के जो साधन है ना, वो माया है। इनकी ओर आकर्षित नहीं होना, आसक्ति नहीं रखना। समझो इन चीजों को। जब तक कहीं तुम खींचे जा रहे हो, ऊर्जा अंदर है, ध्यान देना। स्लोगन है, मेरे मेरे के झमेलों को छोड़ बेहद में रहो, तब कहेंगे विश्व कल्याणकारी। इसलिए मैं कहता हूं सब मेरा त्यागो, कुछ भी मेरा नहीं, सब बाप का, बस एक बाबा मेरा। मैं क्यों तुम्हें कहूं सब त्यागो, घर छोड़ो, ये छोड़ो, वो छोड़ो, सब स्वाहा करो। बच्चे रास्ता ही वही है, रास्ता ही वही है, और कोई उपाय नहीं है। समझ है बच्चे, समझदार बनो। बच्चे स्वर्ग किन्होंने लाया, लंका पर जीत किन्होंने दिलाई? बंदरों ने, जिनका कुछ नहीं था मेरा मेरा, टहनी भी नहीं मेरी मेरी। जो देवताएं बंदी खाने में थे वो तो मदद नहीं कर सकते। जो मनुष्य संसार में है पर मेरा मेरा पकड़ के बैठे, मेरा राज्य, मेरा परिवार, मेरा घर, मेरा फलाना, श्री राम जी ने उनको मदद के लिए नहीं लिया। वही बात है, जो मेरा मेरा पकड़ के बैठे हैं वो कभी विश्व कल्याणकारी नहीं बन सकते। इसलिए मैं कह रहा हूं, मेरा कुछ ना बचे सिवाय एक बाप के। जैसे कोई बच्चा शून्य होता है ना बच्चों, हर रूप से मैं लिख के देता हूं, समर्पित नहीं हुआ तो कहना मुझे, अपने आप उसके समर्पण के रास्ते खुल जाते हैं सारे शून्य होने के बाद। पर माया डराती है, अरे सब शून्य हो गए तो आगे आपका क्या होगा, बाबा के साथ नहीं चल पाए तो पहले से ही विचार देगी वो, ऐसे हुआ तो वैसे हुआ तो आप तो सब शून्य हो रहे हो, फिर क्या होगा आपका। माया डराएगी। पर बच्चे, उनकी बातों को सुनना है या बाप की श्रीमत पर चलना है, ये तेरे ऊपर है। इसलिए बच्चे, जब तक मेरे मेरे झमेलों से तू निकलता नहीं, तब तक तू विश्व कल्याणकारी नहीं बन पाएगा। तेरे नाम पर एक छोटा सा पेन भी है ना, एक पिन भी है ना, तो भी तू विश्व कल्याणकारी नहीं है, क्योंकि तेरा है। जिसके पास कुछ नहीं है वही बाप के मददगार बनते हैं, साथी सहयोगी बच्चे बनते हैं। जिसके पास अपना कुछ नहीं, हमेशा बंदर को सामने रखना। बंदर का क्या है बताओ, कुछ भी नहीं, कुछ नहीं पकड़ के रखता हूं मैं, संसारिक कह रहा हूं, कुछ नहीं पकड़ता हूं। बच्चे भी उसके बड़े होने के बाद चले जाते हैं। वो तो छोटे बच्चों में बंदर का मोह है, इसलिए कि केयर के लिए। वो मोह नहीं, वो प्यार है। वो अपने बच्चे को पूरा संभाल रहा है। कभी आपने देखा है बंदर ने बड़ा बच्चा लेके कूद रहा है बंदर, या उसके साथ वो बच्चे कूद रहे हैं? नहीं, अपने अपने रास्ते निकल जाते हैं। इसलिए बंदर को ध्यान में रखना हमेशा और संपूर्ण शून्य बनना, तब ही श्री राम जी की सेना में शामिल हो जाओगे और विश्व कल्याणकारी बनकर विश्व कल्याण का कार्य कर पाओगे। ध्यान में रखना, शून्य ही विश्व कल्याणकारी है। ज्ञान से भी शून्य, कंप्लीट शून्य बाप के सामने। हमें कुछ नहीं आता, हमें कुछ नहीं पता, सब बाबा जाने, बाबा जो कहे बात समाप्त। कल्याण निश्चित है, तुम्हारा भी और तुम्हारे द्वारा विश्व का भी। अच्छा, ओम शांति।
सभी बच्चों के लिए माता पिता, बाप दादा और शिव बाप की तरफ से टोली स्वीकार हो। बच्चे टोली खाओ और अपना विश्व कल्याणकारी का ड्रामा का संगम का सौभाग्य ले सकते हो तो लो, बाकी आपका ड्रामा आपका भाग्य। अच्छा, ओम शांति।
वाह बाबा वाह, वाह ड्रामा वाह, वाह रे मैं आत्मा वाह, वाह रे मेरा भाग्य वाह, वाह रे मेरा ईश्वरीय परिवार वाह, वाह रे मैं स्वराज्य अधिकारी आत्मा वाह। अच्छा, ओम शांति। मेरा बाबा, मीठा बाबा, प्यारा बाबा, पदम गुणा पदम गुणा पदम गुणा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा। अच्छा, ओम शांति।
ओम शांति।
खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा, खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा।
अपना परम पिता शिव, अपना परम पिता शिव, कितना है प्यारा प्यारा।
खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा, खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा।
तुम सा कहाँ है कोई, पाए कहीं नहीं हम। तुम सा कहाँ है कोई, पाए कहीं नहीं हम। माया के तोड़ बंधन मन के मिटा दे जो गम। माया के तोड़ बंधन मन के मिटा दे जो गम। पाकर तुम्हें है चमका तकदीर का सितारा। खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा। खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा।
यह दिव्य ज्योति बिंदु है रूप कितना सुंदर। यह दिव्य ज्योति बिंदु है रूप कितना सुंदर। बच्चों ने है बसाया अपने हृदय के अंदर। बच्चों ने है बसाया अपने हृदय के अंदर। माता पिता सखा सब तू आँखों का है तारा।
खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा। खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा। अपना परम पिता शिव, अपना परम पिता शिव, कितना है प्यारा प्यारा। खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा। खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा।